ओम शांति आज 29 सप्टेंबर 2021 के बाबा के मदुर महावाख्य सुनेंगे मीठे बच्चे इस अन्तीम जन्म में ग्रहस्त व्यावहार में रहते कमल फूल समान पवित्र बनो एक बाब को याद करो यही गुप्त महनत है प्रश्न है आज की मुर्ली से ज्याम का तीसरा नेत्र मिलते ही कौन सा कॉन्ट्रास्ट स्पष्ट अनुवव होता है उत्तर है भक्ती में भगवान को पाने के लिए कितना दर दर भटक रहे थे कितनी ठोकरे खा रहे थे अभी हमें वह मिल गया दूसरा साथ साथ रहम आता है मनुष्य बिचारे अभी तक भी भटक रहे हैं रास्ता ढून रहे हैं बाबा ने हमें भटकने से छुड़ा दिया हम बाबा के साथ जाने की तैयारी कर रहे हैं आज मुर्ली से पहले गीत बजा है आज अंधेरे में है इंसान ओम शंद एक तरफ भक्त याद कर रहे हैं दूसरे तरफ में आत्माओं को तीसरा नेत्रम मिल चुका है अर्था आत्माओं को बाब की पहचान मिल चुकी है वह कहते हैं हम भटक रहे हैं दुनिया के मनुष्य तो भटक रहे हैं अभी तुम तो नहीं भटकते हो कितना फर्क है बाब तुम बच्चों को साथ ले जाने के लिए तैयार कर रहे हैं मनुष्य गुरुव पिछाडी तिर्थ यात्रा मेले मलाखडे आदी पिछाडी कितना भटक रहे हैं तुम्हारा भटकना अब छूट गया है बच्चे जानते हैं इस भटकने से छुडाने के लिए बाप आया हुआ है जैसे कल्प पहले बाप ने आकर पढ़ाया था वह राच योग सिखाया था कू बपू ऐसे पढ़ा रहे हैं बच्चे जानते हैं हम पांच विकारों पर जीत पा रहे हैं कहा जाता है माया जीते जगत जीत माया पांच विकारों रुपी रावन को कहा जाता है माया दुश्मन ठहरी माया धन संपत्ति को नहीं कहा जाता है माया किसको कहा जाता है वह भी बाबा स्पष्ट करते हैं लिखना भी है बाबा कहें अपने पास बोड़ पर लिखना भी है पाँच विकारो रुपी रावन वह माया तो मनुष्य अर्थ समझे कि माया किसको कहा जाता है धन संपत्ति को माया नहीं कहा जाता है तो बाबा कहे तो मनुष्य कुछ अर्थ समझे नहीं तो समझ नहीं सकते है माया जीते जगत जीत इसमें यादों और कवरों वा असुरों और देवताओं की कोई बात नहीं स्थूल लड़ाई होती नहीं है, गाया जाता है योग बल से माया रावण पर जीत पाने से तुम जगत जीत बनते हो, माया जीते जगत जीत तो माया पर जीत कैसे पाने है, वह भी बाबा हमें युक्ति बताते हैं कि योग बल से माया रावण पर जीत पाने से जगत जीत बन तुम बच्चे जानते हो, जगत कहा जाता है विश्व को, विश्व पर जीत पहनाने लिए विश्व का मालिक ही आते हैं, विश्व पर जीत पहनाने के लिए तो जरूर विश्व के मालिक को ही आना पड़ता है, वही सर्वशक्ति मान है, यह तो बच्चों को समझाया गया है बाप को याद करने से ही पाप भस्म हो जाते हैं कैसे जगत जीत बनते हैं तो बाप को याद करने से पाप भस्म हो जाते हैं मुख्य बात है याद की याद करने से तुम्हारे से कोई विकर्म नहीं होगा और खुशी में रहेंगे पतीत पावन बाप आये हैं पावन बनाने तो फिर हम विकर्म क्यों करें अपनी संभाल करनी है बुद्धी तो मनुष्य को है न इसमें और कुछ लड़ने आदी की बात नहीं है सिर्फ पाँच विकारों को जीतने लिए बाप को याद करना बहुत सहज है हाँ इसमें मेहनत लगती है याद में मेहनत जरूर लगती है टाइम लगता है माया दीवा बुझाने लिए घड़ी घड़ी तुफान लाती है बाके इसमें लड़ाई की कोई बात नहीं है वहाँ है ही देवताओं का राजय असुर कोई होते नहीं हम है ब्राम्मन, ब्रह्म्हा मुख्वंशावी, जो ब्राम्मन कुल के हैं, वही अपने को ब्राम्मन समझते हैं, रुहानी बाप हम रुहों को बैठ ज्यान देते हैं, ज्यान सागर पतीत पावन सद्गती दाता एक ही है, वही स्वर्ग स्थापन करने वाला है, तुम बच्चों को तो बहुत खुशी होनी चाहिए, विलायत वालों को भी पता पड़ेगा, यह तो वही सिंध वाले ब्रह्मा कुमार कुमारियां है, जो कहते हैं, पैरडाइज, श्रीमत पर स्थापन कर दिखाएंगे, आत्मा कहती है ना, शरीर द्वारा, आत्मा सुनती है और डाइरेक्शन पर चलती है, कल्प कल्प बाप ही आकर के हमें युक्ति बतलाते हैं, बाप है गुप्त, इसको भी पता नहीं पड़ता है, कितने धेर मनुष्य को समझाते हैं, फिर भी फोटो में कोई ही समझते हैं, तुम बच्चे अब समझते हो, हमारा ओल राउंड पार्ट है, बाप ने समझाया है, तुम ही राज्य लेते हो, और कोई ले न सके, सेवाए तुम भारतवासियों के, जो अभी अपने को हिंदु कहलाते हैं, आदम शुमारी में भी हिंदु लिख देते हैं, पॉपिलेशन की गिंती जब होती है, तो उस समय हिंदु लिख देते हैं, हम भल कुछ भी नाम दे, हम वास्तों में आदी सनातन देवी दिव का धर्म के थे, वह दैवी धर्म ब्रश्ट, कर्म ब्रश्ट हो जाने कारण, अपने को हिंदु कह देते हैं, हिंदु नाम क्यों पड़ा, यह भी कोई नहीं जानते हैं, पूछना चाहिए, बला यह तो बताओ, तुम्हारा हिंदु धर्म किस ने स्थापन किया, यह तो हिंदुस्तान का नाम है, कोई बता नहीं सकेंगे, तुम बच्चे जानते हो, अब ब्राम्मन देवता क्षैत्रिय धर्म की स्थापना हो रही है, इस समय तीन धर्म की स्थापना होती है, ब्राम्मन देवता क्षैत्रिय, कहते हैं, ब्राम्मन देवी देवताय नमह, ब्राम्मन है सर्वोत्तम नमबर वन, वास्तों में स्वर्ग, सत्यू को कहा जाता है, राम चंद्र के राज्य को भी स्वर्ग नहीं कहा जाता है, रिता युग में भी दो कला कम हो गई, तो बाबा कहे उन्हें संपूर्ग नहीं कहा जाता, आधा कल्प है राम राज्य, आधा कल्प है आसुरी राज्य, यह सब दिल में धारन करना है, अभी हमको स्वर्ग में जाने के लिए क्या करना है, पवित्र तो जरूर रहना ही है, बाब कहते हैं, बच्चे काम महाशत्रू है, इन पर जीत पाकर पवित्र रहना है, इसलिए कमल फूल की निशाने भी दिखाए है, ग्रहस्त व्योभार में रहते कमल फूल समान बनना है, यह दृष्टांध तुम्हारे लिए है, हट योगी तो ग्रहस्त व्योभार में कमल फुल समान रह न सके, वह अपना निव्रत्ती मार्ग का पाठ बजाते हैं, ग्रहस्त व्यवहार में रह नहीं सकते हैं, इसलिए घर बार छोड़ चले जाते हैं, तुम दोनों सन्यास की भेट कर सकते हैं, बेहत का सन्यास और अध के सन्यास, दोनों सन्यास की भेट बाबा कहें, कर सकते हैं, प्रवरत्ती मार्ग में रहने वालों का गायन है, बाब कहते हैं, ग्रहस्त व्यवहार में रहतें, सिर्फ यह एक अंतीम जन्म, हिम्मत कर कमल फूल समान पवित्र रड़ा, इतना बाबा जैसे बच्चों को रिक्वेस्ट करते हैं, कि ग्रहस्त व्यवहार में रहतें, सिर्फ यह एक अंतीम जन्म, हिम्मत कर कमल फूल समान पवित्र रहो, बल अपने ग्रहस्त व्यवहार में रहो, वह सन्यासी तो घरबार छोड़ जाते हैं, धेर सन्यासी हैं, जिन्हों को पोजन देना पड़ता है, पहले वह भी सतो प्रधान थे, अभी तमो प्रधान बन गए हैं, यह भी ड्रामा में उनका पाड़ है, फिर भी ऐसे ही हुगा, बाप समझाते हैं, इस पतीत दुनिया का विनाश तो होना ही है, थोड़ी थोड़ी बात में ही एक दोपू धमकी देते रहते हैं, अगर ऐसा नहीं होगा, तो बड़ी लड़ाई लग जाएगी, तुम बच्चे समझते हो, कल्प पहले भी ऐसे हुआ था, शास्त्र में लिखा है, पेट से मुसल निकले, फिर क्या हुआ, यह हुआ, फिर होली में स्वांग बनाते हैं, वास्तों में है यह मुसल, जिससे विनाश करते हैं, यह भी बच्चे जानते हैं, जो कुछ पास्ट हो चुका है, वह फिर भी होना है, बनी बनाई बन रही, अब कुछ बनने ना ही, अभी तुम्हारी बुद्धी में सारा राज है, सिर्फ कहने की बात नहीं, इसको भी दोश नहीं दे सकते, दाबत है इस ड्रामा के अंदर परिवर्तन निश्चित है, तो उसमें किसी को भी दोश नहीं दे सकते, ड्रामा में पाठ है, तुमको सिर्फ बाप का पैगाम सुनाना है, यह ड्रामा तो अनादी अविनाशी है, भावी क्या चीज है, वह भी तुम समझ गए, यह कल्यूग अन्त और सत्यूग आदी का संगम नामी ग्रामी है, इनको ही को पुर्शोतम्यूग पर अच्छी रिती समझा रहे हैं, पुर्शोतम्यूग पर अच्छी रिती समझा रहे हैं, यह यूग है उत्तम पुरुष बननेगा, सभी सतो प्रधान उत्तम बन जाएंगे, अभी है तमो प्रधान का निष्ट, इन अक्षरों को भी, तुम समझते हो, कल्यूग पूरा हो, सत्यूग आएगा, फिर जैजएकार हो जाएगी, कल्यूग पूरा हो गया एक तरफ, सत्यूग की शुरुवात हो जाएगी, और चारों और जैजएकार हो जाएगा, कहानी सुनाई जाती है न, क्या कहानी सुनाई जाती है, यह है सहज ते सहज, जूठी कहानियां तो बहुत है, अब बाप खुद बैट समझाते हैं, बक्ती मारग में तुम मेरी महिमा गाते आएको, अब प्रेक्टिकल में तुम को रास्ता बताता हूँ, सुखदाम और शांती धाम का, सदगती को सुखगती, दुरगती को दुखगती कहेंगे, कल युग में है दुख, सत्युग में है सुख, समझाने में सब समझेंगे, आगे चल समझते जाएंगे, समय बहुत थोड़ा है, मन्जिल बहुत उंची है कॉलेज में जाकर तुम समझाएंगे तो इस कॉलेज को अच्छी इती समझेंगे बरोबर ये ड्रामा का चक्र फिरता रहता है और कोई दुनिया नहीं है वह समझते हैं, उपर में कोई दुनिया है इसे लिए सितारों आदी तरफ जाते हैं वास्तों में वहां कुछ है नहीं बाबा की ये बविश्यमाणी उस समय से कि वास्तों में कुछ भी है नहीं God is one, creation is one मनुष्य स्रिष्टी यही है मनुष्य मनुष्य ही है सिर्फ दे के अनेक धर्म है कितनी विराइटी है सत्यूग में एक ही धर्म था उसको कहा जाता है सुखधाम कलियूग है दुखधाम सुख और दुख का खेल है न बाब थोड़ी बच्चों को कब दुख देंगे बाब तो आकर दुख से लिबरेट करते है जो दुख हरता है वह फिर इसको दुख थोड़ी देंगे वगवान को कहा जाता दुख हरता सुख करता वह फिर किसको दुख थोड़ी देंगे अभी है रावन राच्य मनुष्य में पाँच विकार प्रवेश है इसलिए रावन राज्य कहा जाता है वर्ल्ड की हिस्ट्री जोगरफी का राज अभी तुम बच्चों की बुद्धी में आ गया है रोज सुनते हो ये बहुत बड़ी पढ़ाई है बाब कहे ये बहुत बड़ी पढ़ाई है तो बाब समझाते हैं अभी बाकी थोड़ा समय है उसमें बाब से पूरा वर्सा लेना है धीरे धीरे मनुष्य भी समझेंगे बरोबर इश्वर का रास्ता तो यही समझाते हैं लोग भी समझेंगे क्या इश्वर को प्राप्त करने का रास्ता यहीं से मिलता है तो बाबा कहे धीरे धीरे मनुष्य भी समझेंगे बरूबर इश्वर का रास्ता तो यहीं समझाते हैं दुनिया में और कोई भी इश्वर को पाने का रास्ता नहीं बतलाते हैं इश्वर का रास्ता इश्वर ही बताते हैं तुम तो उनके बच्चे पैगाम देने वाले हो कल्प पहले भी जो निमित बने होंगे वही अब बनेंगे और बनाते जाएंगे बच्चों को विचार सागर मन्थन करना है राई देनी चाहिए बाबा हम समझते हैं यह चित्र होने चाहिए इससे मनुष्य अच्छा समझ सकते हैं बाबा के बच्चे भी बाबा को राई दे सकते हैं कि बाबा ऐसे चित्र होने चाहिए इनसे मनुष्य अच्छा समझ सकते हैं बाबा कम चित्र इसलिए कहते हैं क्योंकि कई centers बहुत छोटे छोटे हैं इसलिए बाबा कहते हैं दो तीन चित्र मुख्या ऐसे हो जिस पर अच्छी रिती समझा सकते हैं 5-7 चित्र भी मुश्किल रख सकते हैं छोटा सा center होता है तो natural है वहाँ पर इतने सारे चित्र कैसे लगाएं बाबा कहते हैं घर घर में गीता पाच्छाला ऐसे भी बहुत है एक कमरे में सब कुछ चलाते हैं मुख्य चित्र रखे हो तो मनुश्य को समझ मिले हैं आखरिन भगवान किसको कहा जाता है उनसे क्या मिलता है भगवान को बाबा कहा जाता है बबुलनात बाबा नहीं कहेंगे रुद्र बाबा नहीं कहेंगे शिव बाबा नामी गरामी है बाबा कहते है यह वही कल्प पहले वाला ज्यान यग्य है बेहत के बाप शिव ने यग्य रचा है ब्रामनों की रचना की है ब्रम्हा द्वारा ब्रम्हा में प्रवेश हो स्थापना की है यह है ज्ञान राज योग का और फिर यग्य भी है यह ज्ञान भी है राज योग का और फिर यग्य भी है जिसमें सारी पुरानी दुनिया की आखुती पड़ती है एक वही बाप भी है पीचर भी है गुरू भी है ज्ञान सागर भी है ऐसा और कोई है नहीं आज कल यग्य रचते हैं तो चारो तरफ शास्त्र रखते हैं एक आहुती का कुंड भी बनाते हैं वास्तों में है यग्यान यग्य जिससे उन्होंने कौपी की है ज्यान यग्य से ही उन्होंने वह यग्य कुंड बना दिया तो कौपी की है यहां कोई स्थूल चीज आदी तु है नहीं अभी तुम बच्चों को बेहत का ज्ञान मिला है और कोई यह जानते नहीं बेहत की आहुती पढ़नी है यह तुम जानते हैं पुरानी दुनिया खत्म हो जाएगी यह तो खुशी होती रहती कि रामराज्य स्थापन हो यह तो बहुत अच्छा है दाबा कही रामराज्य स्थापन हो यह तो बहुत अच्छा है परन्तो वह तो जो स्थापन करेंगे वह अपने लिए ही करेंगे न रामराज्य जो स्थापन करेंगे वह तो अपने लिए ही करे मेहनत सब अपने लिए करेंगे तुम जानते हो यह महाभारत लड़ाई भी इस यग्य से प्रज्वलित हुई है कहां वह हद की बाते कहां यह बेहद की बाते तुम अपने लिए ही पुर्शात करते हो जब तक बाप को न जाने वर्शा मिलना सके बाप ही आकर आत्माओं को सिक्षा देते हैं तुम्हारा है सब गुप्त आत्मा जो हिंसक बन गई है उनको अहिंसक बनना है किसी पर क्रोध भी नहीं करना है पांच विकार जब दान दे तब ग्रहन छुटे है इनसे ही काले हो गये हैं अब फिर सर्वगुण संपन सोला कल संपून क्यसे बने हैं यह बाप बैठ समझाते हैं इन लक्षमी नारायन को ऐसा किसने बनाया कोई गुरु मिला यह तो विश्व के मालिक थी जरूर पास्ट जन्म में अच्छे कर्म किये हैं अब अच्छा जन्म मिला है अच्छे कर्मों से अच्छा जन्म मिलता है कितनी सिंपल भाशा में बाबा ने कर्म की फिलोसफी बताई अच्छे कर्मों से अच्छा जन्म मिलता है ब्रह्मा और विष्णु का कनेक्शन भी जरूर है ब्रह्मा सो विष्णु एक सेकंड में मनुष्य से देवता बनते हैं सेकंड में जीवन मुक्ति इसको कहा जाता है बाप के बने और जीवन मुक्ति का वर्सा पालिया जीवन मुक्त तो राजा प्रजा सब है सत्युग में राजा प्रजा सब जीवन मुक्त स्थिती में है जो भी आने है उनको जीवन मुक्त बनना है बाप तो समझाते हैं सब को फिर है पुर्शार्थ करना, उंच पद पाने के लिए, पुर्शार्थ उंच पद के लिए, सारा मदार है पुर्शार्थ करना, क्यों न पुर्शार्थ करते करते हम उंच पद पाएं, बाप को बहुत याद करने से, बाप की दिल पर अर्थात तक्त पर चड़ जाएंगे, बाप कोई मेहनत नहीं देते हैं, अबलाओं से और क्या मेहनत कराएंगे, बाप की याद है भी गुप्त, ज्यान तो प्रत्यक्ष हो जाता है, कहा जाता है इनका भाशन तो बहुत अच्छा है, परन्तु योग में कहां तक है, बाप को याद करते हैं, कितना समय याद करते हैं, याद से ही जन्म जन्मान तरके विकर्म विनाश होंगे, यह स्पिरिच्छल नॉलेज कल्प कल्प रुहानी बाप शिव ही आकर देते हैं, और कोई भी ज्यान दे नहीं सकते हैं, अच्छा, मीठे मीठे सिखिल दे बच्चों करती, मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉनिंग, रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते, हम सब रुहानी बच्चों की रुहानी मात पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉनिंग और नमस् शुक्रियां बाबा शुक्रियां आज की मुर्ले से धाना के लिए मुख्य सार है पहली पॉइंट अविनाशी ड्रामा के राज को बुद्धी में रख किसी को भी दोशी नहीं बनाना है पुरुशोत्तम बनने का पुर्शार्थ करना है इस थोड़े समय में बाब से पूरा वर्सा लेना है दूसरी पॉइंट डबल अहिंसक बनने के लिए कभी किसी पर प्रोध नहीं करना है विकारों का दान दे सर्वगुण संपन बनने का पुर्शार्थ करना है आज का बाबा कमुदुर वर्दान हम बच्चों के प्रती है विश्व परिवर्तन के स्रेश्ट कारिय में अपनी उंगली देने वाले महान सो निर्मान भवर विश्व परिवर्तन के स्रेश्ट कारिय में अपनी उंगली देने वाले महान सो निर्मान भवर जैसे कोई स्थूल चीज बनाते हैं तो उसमें सब चीजे डालते हैं कोई साधारण मीठा या नमक भी कम हो तो बढ़िया चीज भी खाने योग्य नहीं बन सकती ऐसे ही विश्व परिवर्तन के इसरेश्ट कार्य के लिए हर एक रत्न की आवश्यक्ता है सब की उंगली चाहिए हैं सब अपनी अपनी रिती से बहुत बहुत आवश्यक्त स्रेश्ट महारती है इसेलिए अपने कार्य की स्रेश्टता के मुल्य को जानो सब महान आत्माइ हो लेकिन जितना महान हो उतने निर्मान गी बनो उतना महान हो उतने निर्मानगी बनो आज का स्लोगन है हम बच्चों के प्रती अपनी नेचर को इजी यानि सरल बनाओ तो सब कारिय इजी हो जाएगे यानि सरल हो जाएगे अपनी नेचर को इजी सरल बनाओ तो सब कारिय इजी हो जाएगे अच्छा, ओम श्छान.